Nurturing excellence.
Good evening everyone, abacus academy परिवार में आपका हार्दिक स्वागत है। और अपना जो चैप्टर चल रहा था डायरेक्शन का, आज अपन उसी का नेक्स्ट टाइप देखेंगे। भाई इससे पहले अपन ने दो टाइप देख चुके हैं कि जो रोटेशन बेस्ड क्वेश्चन थे वो देख लिए, फिर सेकंड अपन ने देखा direction and distance based based question. आज अपन देखेंगे अपना थर्ड टाइप का, जो कि आपका रहेगा शेडो बेस्ड क्वेश्चन। ठीक है, शेडो बेस्ड क्वेश्चन देखेंगे आज अपने। ठीक है, तो देखो रोटेशन वाले में अपन ने देखा था कि उसमें क्या हो रहा था कि स्टार्टिंग में वो एक कोई फेस की डायरेक्शन दे रहा था एंड then अपन क्या कर रहे थे, वो जिस तरीके से बोल रहा था कि क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज, उस तरीके से अपन उसको रोटेट करते हुए एंड फाइनली जो उसके फेस की डायरेक्शन आ रही थी वो बताया था। सेकंड में अपन ने क्या किया कि जो इंटरसेक्शन पॉइंट था वहाँ से अपन ने क्या देखा था कि ये स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा, तो वहाँ से स्टार्ट करते थे एंड जैसे वो कमांड दे रहा था कि लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, या फिर डायरेक्शन के अकॉर्डिंग जी कि नॉर्थ जाना है, वेस्ट जाना है एंड डिस्टेंस जितनी उसके अकॉर्डिंग चल गए। एंड लास्ट पॉइंट पे जहाँ पहुँच रहे थे वहाँ से अपने को तीन चीज़ें बतानी पड़ रही थी, या तो फेस की डायरेक्शन, या स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट की डायरेक्शन, या फिर स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट के बीच की डिस्टेंस। ठीक है, ये तीन ही चीज़ बता रही थी। आज अपन देखेंगे शेडो बेस, यानी कि इसमें क्या होगा कि बात करेगा आपकी शेडो की, आपकी परछाई की। ठीक है, कि आपकी परछाई किस तरफ है। ठीक है, तो देखो मेनली देखो परछाई का एक चीज़ बताता हूँ आपको कि जैसे मान लो ये कोई लाइट सोर्स है, ठीक है, कुछ भी लाइट सोर्स होता है, और यहाँ मान लो कोई ऑब्जेक्ट है, तो इसकी परछाई कहाँ होगी भाई, यहाँ बनेगी इस तरीके से। यानी कि आपको एक चीज़ अच्छे से समझनी है कि जो शेडो होती है वो लाइट सोर्स के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ती है। अब ठीक है, ऑब्जेक्ट यहाँ था, अगर मैं यहाँ लेके आ जाता हूँ लाइट सोर्स को, तो अब शेडो कहाँ बनेगी, यहाँ बनेगी। ठीक है, मतलब यहाँ से आप क्लियरली समझ चुके हो कि अगर मान लो जैसे मैं यहाँ खड़ा हूँ और मेरे लाइट सोर्स इस तरफ रहेगा तो मेरी शेडो कहाँ बनेगी, इस तरफ। मेरे मतलब लाइट सोर्स के बीच में ऑब्जेक्ट रहेगा तभी बनेगी शेडो तो, बट जहाँ लाइट सोर्स रहेगा उसके जस्ट अपोजिट साइड में कहाँ बनेगी शेडो, और लाइट सोर्स को मैं यहाँ लेता हूँ तो मेरी शेडो बनेगी इस तरफ। ठीक है, क्लियर है कि लाइट सोर्स से जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में क्या बनती है, उसकी शेडो बनती है। ठीक है, जैसा कि आप इस डायग्राम से समझ सकते हो कि देखो मॉर्निंग के टाइम में सन कहाँ होता है, यहाँ है मन, ठीक है, और यहाँ कोई खड़ा है मेन। तो बताओ अब सन यहाँ है, ऑब्जेक्ट यहाँ है, तो इसकी शेडो कहाँ बनेगी भाई? मॉर्निंग के टाइम पे शेडो मैंने बताया कि जहाँ लाइट सोर्स होगा उसके जस्ट अपोजिट होगी। तो लाइट सोर्स अगर सन यहाँ है, मतलब लाइट सोर्स यहाँ है और ऑब्जेक्ट यहाँ है, तो शेडो कहाँ बनेगी, यहाँ बनेगी। क्लियर है। उसके बाद क्या हुआ कि सन जैसे मान लो यहाँ पहुँच गया, ऑब्जेक्ट यहाँ है, तो अब इसके जस्ट अपोजिट मतलब शेडो कहाँ बनेगी, यहाँ बनेगी। फिर सन चला गया मून, यानी कि दोपहर के टाइम पे, ठीक है। उस टाइम पे अगर सन ऊपर की तरफ रहेगा तो शेडो कहाँ बनेगी, यूँ नीचे की तरफ, ठीक है। अब वो एग्जैक्टली अगर ऊपर की तरफ रहती है, मान लो जैसे मैं यहाँ अगर कोई लाइट सोर्स रखता हूँ तो बिल्कुल मेरे पैरों के नीचे होगी, जो आपको दिख नहीं पाएगी, ठीक है। बट अगर वो थोड़ा सा भी एंगल पीछे है तो उसकी शेडो थोड़ी सी आगे आ जाएगी, अदरवाइज वो बिल्कुल यहाँ नीचे रह जाएगी। फिर आफ्टरनून अगर सन यहाँ आ गया तो शेडो कहाँ बनेगी, इस तरफ, और एट द इवनिंग सन इधर आ गया, ठीक है, ईस्ट, तो अब शेडो कहाँ बनेगी, इधर। क्लियर है कि जहां लाइट सोर्स है उसके जस्ट अपोजिट साइड में अपने को क्या बनाना है, शेडो बनाना है। और सन देखो यूं ऐसे ही चलेगा भाई, मॉर्निंग से इवनिंग तक इधर से उधर ही चलता है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ बढ़ता है सन। तो जो आपकी शेडो है वो कहाँ से चलेगी, वो वेस्ट से ईस्ट की तरफ चलेगी, यानी कि सन के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में क्या चलेगी, शेडो चलेगी, ठीक है। यहाँ आपको एक ही चीज़ याद रखनी है कि जो शेडो है वो लाइट सोर्स के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में रहेगी। क्लियर है सबको? सेकंड एक चीज़ और समझ लेनी है कि जैसे ये अपना था डायरेक्शन का डायग्राम, यहाँ भी अपन सेम ऐसे ही करेंगे कि ऊपर नॉर्थ, नीचे हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट एंड ये हो गया वेस्ट, ठीक है। तो एक चीज़ बताओ, ये इवनिंग है, ठीक है, ये इवनिंग है, मॉर्निंग नहीं है, क्योंकि यहाँ टाइम दे रखा है ट्वेल्व जीरो वन से सिक्स पी एम तक, ठीक है। कि ये डायरेक्शन का जो मेन डायग्राम है ये अपन शेडो वाले क्वेश्चन में ये ड्रॉ करोगे, ठीक है। फिर आपको क्या देखना है कि जो देखो सन है वो कहाँ रहेगा। मॉर्निंग वाली कंडीशन देखते हैं सबसे पहले अपन कि मॉर्निंग में सन कहाँ रहता है। सन रहेगा ईस्ट डायरेक्शन में, यहाँ रहेगा सन। क्लियर है सबको कि सन आपको सबको पता है कि सन मॉर्निंग में कहाँ होता है, ईस्ट डायरेक्शन में होता है, ठीक है। तो अपने को क्या करना है, जब भी क्वेश्चन देगा तो क्वेश्चन में पहले वो मेंशन करेगा कि आपको मॉर्निंग के टाइम की बात कर रहा है वो या फिर इवनिंग के टाइम की बात कर रहा है, ठीक है। अगर वो मॉर्निंग के टाइम की बात कर रहा है तो आपको क्या कर लेना है कि सन को बना देना है ईस्ट में, ठीक है। अगर सन ईस्ट में बन गया है इसका मतलब क्या हो गया, शेडो कहाँ बनेगी, वेस्ट में। और अपन मान के चलते हैं कि ऑब्जेक्ट हमेशा इस लाइन पे है, नॉर्थ टू साउथ वाली जो लाइन है इसी पे है, ठीक है। ऑब्जेक्ट यहाँ है तो उसकी शेडो कहाँ बनेगी, इधर बनेगी। क्लियर है। तो यहाँ से देखो इसका ये टेबल जो बनाई हुई है इसको समझते हैं अपन, ठीक। ये चीज़ तो आप समझ गए। चलो मैं इवनिंग का भी बता देता हूँ पहले, ठीक है। या फिर मान लो सेम नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। अब मैं बात करता हूँ अगर इवनिंग की, तो देखो इवनिंग में सन कहाँ आ जाएगा, इस जगह पे आ जाएगा, तो अब शेडो कहाँ बनेगी, इधर बनेगी, ईस्ट की तरफ। क्लियर है सबको कि मॉर्निंग में सन ईस्ट में रहेगा तो शेडो बनेगी वेस्ट की साइड, और इवनिंग में सन रहेगा वेस्ट की साइड तो साइड जो शेडो बनेगी वो कहाँ बनेगी, ईस्ट की साइड। क्योंकि अपन पहले भी देख चुके हैं कि जो शेडो बनेगी वो कहाँ बनेगी, लाइट सोर्स के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में बनेगी। क्लियर है? तो अब अपन देखते हैं मॉर्निंग वाला ही, फिर से ये टेबल को समझने की कोशिश करते हैं कि ये नॉर्थ हो गया है, साउथ, ईस्ट, वेस्ट। सन कहाँ है, मॉर्निंग का टाइम है अगर, तो सन है ईस्ट में, सन यहाँ है। अगर सन यहाँ है तो शेडो कहाँ बन रही है, ये शेडो बन रही है। ठीक है, जो ब्लैक कलर की मैंने बनाई है वो शेडो है, और ये जो ब्लू कलर का बना देता हूँ मैं, मान लो ये कोई ऑब्जेक्ट है, ऐसे यहाँ कोई ऑब्जेक्ट खड़ा है, ठीक है, यहाँ कोई ऑब्जेक्ट खड़ा है तो उसकी शेडो कहाँ बन रही है, ये ब्लैक वाली, इसको मेंशन कर देता हूँ मैं, ये क्या है, शेडो है। ठीक है, और ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट है। अब देखो क्वेश्चन में चलो, सॉरी ये टेबल में देखते हैं। टेबल में क्या बोल रहा है ये कि मॉर्निंग सिक्स टू 11:59 तक, यानी कि जो मॉर्निंग का टाइम होता है, मॉर्निंग से अब जैसे 12 पे यहाँ पहुंच जाएगा तो यूं चलेगा वो, तो अपनी शेडो यूं चलती रहेगी। ठीक है, तो देखो फेस अपन समझने की कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ जो मैंने ऑब्जेक्ट माना है ये मान लेते हैं कि कोई पर्सन खड़ा है। ठीक है, तो वो बोल रहा है कि उसका फेस किधर होगा, उसकी शेडो के अकॉर्डिंग अपन समझते हैं। भाई जब मॉर्निंग का टाइम हुआ तो सन की जगह फिक्स हो चुकी है कि सन कहाँ होगा, ईस्ट में होगा। अगर सन ईस्ट में होगा तो शेडो की जगह भी क्या हो चुकी है, फिक्स। यानी कि सन और शेडो दोनों की चीजें फिक्स हो चुकी है कि अब यहाँ ऑब्जेक्ट चाहे किधर भी फेस करके खड़ा रहे, मान लो जैसे मैं यहाँ खड़ा हूँ, सन इधर है तो मेरी शेडो कहाँ बनेगी, यहाँ। अब मैं चाहे फेस इधर करूंगा तो भी मेरी शेडो उधर रहेगी, मैं फेस इधर कर लूंगा तो भी मेरी शेडो इधर रहेगी, अगर मैं फेस यूं कर लेता हूं तो भी मेरी शेडो इधर रहेगी, और अगर मैं फेस ऐसे कर लेता हूं तब भी मेरी शेडो इधर रहेगी। क्लियर है सबको कि अगर सन की जगह अपन फिक्स कर लेते हैं एक पर्टिकुलर जगह, मान ले कि सन यहाँ है, लाइट सोर्स यहाँ है, तो शेडो की डायरेक्शन फिक्स हो चुकी है, उससे मेरे से कोई फर्क नहीं पड़ता, यहाँ जो कोई ऑब्जेक्ट होगा उससे फर्क नहीं पड़ेगा कि उस ऑब्जेक्ट का फेस किधर है। क्लियर है सबको? बट यहाँ जो अपने को क्वेश्चन पूछेगा वो पूछेगा ही यही कि फेस किधर है, तो अपने वो कैसे फाइंड करेंगे, उसी के लिए मैंने ये, ये जो टेबल्स बनाई है यहाँ से समझते हैं कि अपन देखते हैं कि फेस किधर है। ठीक है, फर्स्ट कंडीशन कि मान लो फेस किधर है, ईस्ट की तरफ है। अभी अपन ने देखा कि सन इधर है, अगर मेरा फेस भी ईस्ट की तरफ है, मतलब जैसे मैं अभी खड़ा हूं ऐसे ही रहूंगा, क्योंकि सन मैंने मान लिया कि ईस्ट में, और अगर मेरा फेस भी किधर है, ईस्ट में है। अब पहले ही मैं आपको बता चुका हूं कि अगर सन इधर है तो मेरी शेडो कहाँ होगी, उधर होगी, पीछे की तरफ होगी। तो अगर मेरा फेस इधर है तो मेरी शेडो कहाँ बनेगी, मेरे बैक पे बनेगी। क्लियर है? तो यहाँ देखो क्वेश्चन में क्या करेगा, क्वेश्चन में ऐसे देगा कि मॉर्निंग के टाइम पे अगर आपकी शेडो आपके बैक पे बन रही है तो आपका फेस बताओ। अब आपको भी बताया भाई मॉर्निंग का टाइम है तो सन यहाँ है, शेडो वहाँ है। अब वो बोल रहा है कि आपकी शेडो बैक पे है, मतलब मेरा फेस किधर है, ईस्ट है, तभी तो मेरे बैक पे आई शेडो। ऐसे बताना आपको। अगर आपका फेस है किधर, वेस्ट की तरफ, मतलब मेरा फेस हो चुका है ऐसे वेस्ट की तरफ। क्लियर है? अभी मैंने बताया था कि सन इधर है, शेडो इधर बन रही है, तो मेरी शेडो मेरे कहाँ रहेगी, फ्रंट पे। आ गया ना फ्रंट पे, यानी कि अगर मेरा फेस वेस्ट की तरफ रहता है तो शेडो किधर बनेगी, फ्रंट पे। क्लियर है? फिर थर्ड कंडीशन दे रखी है कि मेरा फेस हो नॉर्थ पे, मतलब ऐसे खड़ा हूं मैं, नॉर्थ का मतलब मैं ऐसे खड़ा हूं, सन इधर है, शेडो इधर बन रही है, तो वो मेरे कौन से डायरेक्शन पे बन रही है, ये कौन सा था, लेफ्ट में। यानी कि अगर आपका फेस नॉर्थ में है तो आपकी शेडो कहाँ बनेगी, लेफ्ट डायरेक्शन में बनेगी। और अगर आपका फेस साउथ में है तो आपकी शेडो किधर बन रही है, ये कौन सा एंड था, राइट एंड, तो आपकी शेडो किधर बनेगी, साउथ, राइट साइड में। क्लियर है? तो यहां जो क्वेश्चन में देगा वो वो क्या क्या चीजें, अपने पास चार चीजें आई है, सन, शेडो, ऑब्जेक्ट का फेस, ठीक है, एंड डायरेक्शन कि फ्रंट में बन रही है कि बैक में बन रही है, लेफ्ट राइट। तो यहां क्या होगा कि क्वेश्चन में अपने को सन और शेडो इन दोनों चीजों की तो फिक्स कर देगा। अब इन दोनों चीजों के रिलेशन से ही अपने को देखना होगा कि अगर अपने शेडो पे बैक बन रही है तो वहां अपने को देखना है कि बैक किस कंडीशन में बनती है। यानी कि मैं अगर ईस्ट की, मतलब अगर मैं लाइट सोर्स की तरफ देखूंगा तो मेरी शेडो कहां बनेगी, मेरे बैक पे बनेगी, इस तरीके से। ठीक है, ये हो गया मॉर्निंग का। अब समझते अपन इवनिंग की, कि इवनिंग के टाइम पे क्या होगा। ये ऊपर हो गया नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट। क्लियर है? अब बनाते हैं अपन सन, इवनिंग का टाइम है तो सन आ गया वेस्ट में। अगर सन वेस्ट में है तो शेडो बनेगी कहाँ, ईस्ट में, क्योंकि ऑब्जेक्ट कहाँ खड़ा है, ठीक है, इस लाइन पे। अब अपन चलते हैं लाइट सोर्स से, तो शेडो उधर ही बनेगी ईस्ट की तरफ, क्योंकि लाइट सोर्स से जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में क्या बनती है, शेडो बनती है। अब चलते हैं इवनिंग में, ठीक है, ये इवनिंग का है। इवनिंग के टाइम पे जैसे यहाँ तो मैंने क्या टाइमिंग थोड़ा सा ये कर दिया, जैसे मैंने यहाँ से लेकर तक यहाँ तक की ये पूरी कंडीशन लिख दी है, वैसे इवनिंग के टाइम पे ये लगभग टाइम रहेगा जैसे फाइव टू सेवन के बीच का, ठीक है, या फिर इवनिंग ही आता है, टाइमिंग वो देता नहीं कि इतने बजे। अब यहाँ से देखते हैं कि फेस और शेडो में क्या रिलेशन है।
अभी देखो, अभी मैंने बताया था कि अगर मैं लाइट सोर्स की तरफ फेस कर लेता हूँ, अभी देखो सन किधर आ चुका है, वेस्ट में आ चुका है, तो शेडो कहाँ बनेगी, ईस्ट में, मतलब सन इधर है, यहाँ सन है और शेडो इधर बन रही है। तो अगर मैं लाइट सोर्स की तरफ फेस करता हूँ तो मेरी शेडो कहाँ बननी चाहिए, मेरे बैक पे, यानी कि अगर मेरा फेस किधर है, वेस्ट की तरफ, तो शेडो कहाँ बनेगी, देखो बैक पे बन रही है। और अगर मेरा फेस किधर है, शेडो की तरफ मेरा फेस है, यानी कि लाइट सोर्स से जस्ट अपोजिट डायरेक्शन अगर मैं करके खड़ा हुआ हूँ तो मेरी शेडो मेरे सामने है, मतलब ईस्ट में। अगर मेरा फेस ईस्ट में रहेगा तो मेरी शेडो कहाँ बनेगी, फ्रंट पे बनेगी। क्लियर है। दूसरी है नॉर्थ पे, यानी कि मेरा फेस अब ऐसे हो चुका है, लाइट सोर्स इधर है और शेडो मेरी इधर है, तो शेडो का डायरेक्शन क्या है, ये कौन सा एंड होता है, राइट हैंड, यानी कि जब मेरा फेस नॉर्थ में होगा तो मेरी शेडो कहाँ बनेगी, राइट साइड में बनेगी। और अगर मेरा फेस साउथ में है, मतलब मेरा फेस ऐसे है, तो मेरी शेडो कहाँ बन रही है, लेफ्ट हैंड पे। ठीक है, तो यानी कि साउथ का फेस होगा तो शेडो कहाँ बनेगी, लेफ्ट हैंड पे। क्लियर है। मतलब अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप खुद को वहां इमेजिन करके भी देख सकते हो या ऐसे समझ सकते हो कि लाइट सोर्स की तरफ है तो बैक में बन गया, लाइट सोर्स जस्ट अपोजिट है तो फ्रंट पे हो गया, एंड लेफ्ट राइट का आपको देख लेना है। ठीक है, बट फिक्स ये चीजें कर देनी है भाई, ये दोनों चीजें तो वेरिएबल है, बट ये दोनों चीजें फिक्स है कि इवनिंग बोलते ही आपको सन बना देना है वेस्ट में, शेडो बना देनी है ईस्ट में। उसके बाद अपन ऑब्जेक्ट, और ये भी मानेंगे कि ऑब्जेक्ट खड़ा है, अब ऑब्जेक्ट को घुमा के देख लेना है कि उसका फेस किधर है, क्योंकि शेडो की अपने को डायरेक्शन फिक्स हो चुकी है, सन की डायरेक्शन भी फिक्स हो चुकी है। क्लियर है सबको? चलते हैं देखो अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे, क्योंकि क्वेश्चन से ही आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो चलते हैं अपने फर्स्ट एग्जाम्पल पे। देखो क्या बोल रहा है कि in evening Gopal saw a pole, कि एक इवनिंग का टाइम था, गोपाल ने क्या देखा, पोल देखा। If at that time the pole shadow made is is right, यानी कि उस टाइम पे उस पोल की जो शेडो थी वो क्या थी, उस शाम के कहाँ, श्याम के कहाँ थी, सॉरी गोपाल के कहाँ थी, राइट में थी। तो now find the Gopal's face in which direction, कि गोपाल का फेस कौन सी डायरेक्शन में है। मैंने पहले भी कहा था यहाँ क्वेश्चन जो पूछा जाएगा इसी तरीके का पूछा जाएगा कि जो यहाँ पर्सन होगा उसी के फेस की डायरेक्शन पूछेगा हर बार। ठीक है, तो देखो यहाँ जैसे जैसे क्वेश्चन बोलेंगे अपन उसी के अकॉर्डिंग काम करेंगे। सबसे पहले वो जैसे कंडीशन देगा उसी के अकॉर्डिंग। उसने फर्स्ट कंडीशन क्या दी कि एट इवनिंग, यानी कि टाइमिंग क्या है इवनिंग का। तो पहले ये डायग्राम बनाना आपको, ये चीज मैंने पहले भी कही है कि डायरेक्शन का अगर कोई क्वेश्चन है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये डायग्राम ही ड्रॉ करना है, चाहे वो क्वेश्चन आपके रोटेशन बेस्ड क्वेश्चन हो, डिस्टेंस डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन हो या फिर शेडो बेस्ड क्वेश्चन हो। ठीक है, क्वेश्चन आपके किसी भी टाइप का हो, सबसे पहले आपको क्या करना है, ये डायरेक्शन वाला डायग्राम ड्रॉ करना है। क्लियर है?
यहाँ देखो ये था नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट, ये हो गया वेस्ट। अब अपन देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया, एन इवनिंग, इवनिंग का टाइम आया, जैसे जैसे क्वेश्चन बोलेगा अपन उसी तरीके से चले। उसने बोला एट इवनिंग, यानी कि इवनिंग के टाइम पे सन आ गया है वेस्ट में। क्लियर? अगर लाइट सोर्स वेस्ट में है तो मेरी शेडो किधर बनेगी, शेडो किधर बनेगी, ईस्ट में। यानी कि मैं मान लेता हूं कि ये बन रही है मेरी शेडो, जो ब्लैक कलर की बना रहा हूं ये शेडो है। अब बनाता हूं मैं ऑब्जेक्ट। उसने कहा कि गोपाल ने क्या देखा, एक पोल देखा, यानी कि या मान लो कि यहां कोई पोल है लगा हुआ, ठीक है, ऐसे पोल लगा हुआ है। गोपाल ने क्या देखा, एक पोल देखा, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि इफ एट द टाइम, यानी कि उसी टाइम पे क्या होता है, जब उसने पोल देखा था तब क्या था, if at the time the pole shadow, यानी कि पोल की शेडो का बन रही है, ये बन रही पोल की शेडो, मेड हिज राइट, यानी कि वो कहाँ है, गोपाल के राइट में है, यानी कि यही इसी लाइन पे कौन खड़ा है, गोपाल खड़ा है। मान लो ये बन रही है इसकी शेडो, और ये बोला है कि इसी जगह पे मान लो गोपाल खड़ा है, ये गोपाल खड़ा है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला कि इस जो पोल की जो शेडो है, देखो शेडो किधर बन रही है, इधर बन रही है, कि पोल की शेडो जो वो क्या है, गोपाल के राइट में है, तो गोपाल का फेस किधर है। अब देखो शेडो इधर बन रही है, यानी कि गोपाल के ये राइट हैंड कब होगा कि गोपाल किधर फेस करेगी, राइट हो जाए। मान लो जैसे मैं खड़ा हूं, अभी मैं ये चाहूँ कि इस डायरेक्शन में मेरा राइट हैंड आ जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं अगर ऐसा खड़ा होगा मतलब मेरा फेस किधर है, साउथ की तरफ। अब ये मेरा हैंड कौन सा है, ये तो लेफ्ट हैंड है, जबकि मेरे को इधर कौन सा लेके आना है, राइट हैंड। तो राइट हैंड कब आएगा, जब मैं ऐसा खड़ा हो जाऊंगा। अब मेरा राइट हैंड इधर आ चुका है, यानी कि मेरा फेस की डायरेक्शन क्या है, नॉर्थ। यानी कि अगर गोपाल का फेस किधर होगा, गोपाल का फेस अगर नॉर्थ होगा तभी तो जो इस पोल की शेडो है उसके राइट में आएगी, यानी कि नॉर्थ में फेस होगा, मतलब ऐसे जैसे मैं अभी खड़ा हूं आपके सामने, ये डायरेक्शन होगी। और देखो ए, मैंने कहा है कि वेस्ट में है क्या सन, और ईस्ट में बन रही है शेडो, इधर शेडो बन रही है, और वो मेरे राइट में चाहिए, तो ये मेरा राइट हैंड है, इधर ये शेडो, यानी कि मेरा फेस किधर है, नॉर्थ, यानी कि गोपाल किस कैसे खड़ा है, नॉर्थ की तरफ फेस करके खड़ा है। और यहाँ पूछा भी उसी ने कि now find the Gopal face in which direction, की गोपाल की फेस की डायरेक्शन क्या है, तो क्या होगी गोपाल की फेस की डायरेक्शन, नॉर्थ। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन बी इज करेक्ट. आपको इस तरीके से करना है, ये ऐसे डायग्राम ड्रॉ कर लेना है सबसे पहले, क्योंकि डायरेक्शन वाला मेन डायग्राम, वहां सन रखोगे, शेडो की पोजीशन रखोगे कि शेडो इधर बन रही है, देन अपने को उस ऑब्जेक्ट को रखना है फिर उस ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन अपन डिसाइड करेंगे। जैसे वो कंडीशन देगा कि शेडो राइट में बन रही है कि लेफ्ट में बन रही है कि बैक पे बन रही है कि फ्रंट पे बन रही है, जो अभी पहले अपन ने जो टेबल समझी है उसके अकॉर्डिंग। क्लियर है सबको? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखो नेक्स्ट देख रखा है at the evening before sunset at six P M, यानी कि इवनिंग का टाइम है, तो इवनिंग के टाइम पे क्या होगा, ये नॉर्थ हो गया आपका, ये साउथ, ईस्ट एंड वेस्ट, तो सन कहाँ जाएगा? इवनिंग का अगर टाइम है तो सन आ गया यहाँ पे, ठीक है। अगर सन यहाँ है तो शेडो कहाँ बनेगी मेरी, यहाँ पे। क्लियर है भाई? अगर सन इधर है तो शेडो इधर बनेगी। अब रखते हैं अपन ऑब्जेक्ट को, क्या कहा इसने, in the evening at the before sunset, यहां तक जैसे ही वो कंडीशन देगा कि यहाँ बात वो इवनिंग की कर रहा है कि मॉर्निंग की कर रहा है, इतना डायग्राम अपने को ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। जैसे ही अपने को पता चल रहा है कि बात वो इवनिंग की करता है कि मॉर्निंग की, अपन इतना डायग्राम ड्रॉ कर लेंगे। क्लियर है? उसके बाद क्या कर रहा है, अब वो बोल रहा है कि Mohan stands in front of a pole, यानी कि मोहन जो है वो एक पोल के सामने खड़ा है। तो अपन क्या मानते हैं कि यहाँ एक मान लो ये पोल है और ये क्या है, मोहन है। अब आप एक मिनट, ये चीज अपन फिक्स नहीं कर सकते कि मोहन अभी इधर है कि उधर है, तो अपन ये होगी शेडो, ऐसे खड़े हैं, ठीक है, दोनों एक दूसरे की तरफ फेस करके खड़े हुए हैं, क्योंकि क्वेश्चन में दे रखा है कि Mohan stand in front of the pole, यानी कि जो ये ग्रीन कलर वाले बनाए ना, ये बनाया मैंने, एक पोल है और एक क्या है, मोहन है, ठीक है। जो ग्रीन कलर वाले हैं वो है एक पोल है और एक मोहन है, और जो ब्लैक कलर का दे रखा है ये इनकी शेडो है, ये सन है, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया। अब देखो वो कंडीशन क्या दिया, if the shadow of pole, यानी कि ये जो ग्रीन कलर का था ये है पोल और ये वाला जो है ये क्या है, मोहन। क्लियर है? उसने कहा कि if the shadow of the pole fall just left to the Mohan, यानी कि मोहन के कहां है, जस्ट लेफ्ट पे है, ठीक है। अगर पोल की शेडो, पोल की शेडो मोहन के कहां है, लेफ्ट पे है। अब मोहन का लेफ्ट कब होगा, शेडो का अपना का पता चल गया कि शेडो ईस्ट डायरेक्शन में है क्योंकि सन है वेस्ट में, तो ये लेफ्ट कब आया, ये मेरा डायरेक्शन मतलब मेरा फेस किधर है अभी, साउथ की तरफ, यानी कि जो मोहन है वो कहां है, उसकी फेस की डायरेक्शन क्या आई, साउथ आई।
क्योंकि वो जब साउथ की तरफ मुंह करके खड़ा होगा तभी शेडो उसके लेफ्ट में रहेगी, क्योंकि शेडो का डायरेक्शन अपने को पता है ईस्ट है और सन की भी पता है। देखो यहाँ मैंने पहले भी कहा है कि ये और ये दोनों फिक्स रहेंगे, यानी कि सन और शेडो फिक्स हो जाएंगे। उसके बाद में अपन ऑब्जेक्ट को अपन टर्न करके देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ उसने कहा था कि मोहन के लेफ्ट में, तो मोहन के लेफ्ट में कब होगी, जब मोहन का फेस किधर हो, साउथ की तरफ। यहाँ आपका हो जाएगा option C is correct answer. Clear है सबको? चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट देखो क्या दे रखा है कि in the morning, in the evening, sorry evening का टाइम है अगर, तो सेम वही कंडीशन रहेगी कि आपका जो सन है वो कहाँ रहेगा, वेस्ट की तरफ रहेगा, ठीक है। अगर वेस्ट की तरफ है तो शेडो कहाँ बन गई, ईस्ट की तरफ। अब रखेंगे अपन ऑब्जेक्ट्स को, यहां तक तो ये फिक्स हो जाता है। जैसे ही वो टाइमिंग देता है ना कि बात वो मॉर्निंग की कर रहा है कि इवनिंग कर रहा है, तभी ये चीज फिक्स हो जाती है, अपना सन और शेडो ये दोनों चीजें उसी टाइम पे फिक्स हो जाती है। अब वो क्या बोल रहा है कि Rohit stands in front of a pole, कि रोहित क्या है, एक पोल के सामने खड़ा है। तो मान लेते हैं ये क्या है, पोल है। क्लियर है, ये पोल है। If the shadow of board falls just right to the Rohit, यानी कि रोहित के कहाँ है, जस्ट राइट पे, यानी कि ये कौन खड़ा है, ये रोहित खड़ा है, ठीक। अब ये बोल रहा है कि इस पोल की जो शेडो है वो कहाँ है, रोहित के राइट में है। तो रोहित का फेस किधर होगा, यानी कि अपने को पता है कि शेडो तो किधर है, ईस्ट में है, तो शेडो ईस्ट में हो और वो रोहित का क्या हो, राइट हैंड हो। वो कब होगा, जब रोहित ऐसे खड़ा होगा, जैसे मैं खड़ा हूं नॉर्थ की तरफ अगर फेस करके खड़ा होगा तभी ये देखो क्या आएगा, राइट आएगा, मतलब रोहित के फेस की डायरेक्शन क्या है, नॉर्थ है। तो यहां हो जाएगा आपका option B is correct answer. Clear है सबको? आपको क्या कर लेना है कि जो जिस ऑब्जेक्ट की वो शेडो बनाएगा वो रखो, शेडो बनाओ, सन को रखो, ये चीजें सारी फिक्स हो चुकी है। अब आएगी बात कि उसके किस डायरेक्शन बन रही है, क्योंकि शेडो फिक्स है तो अब ऑब्जेक्ट को ही अपने को टर्न करके देखना पड़ेगा, क्योंकि ये तो फिक्स हो चुका है शेडो तो। क्लियर है? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। तो यहां भी सेम करते हैं अपन। सबसे पहले क्या करोगे, ये हो गया आपका नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट और ये हो गया वेस्ट। अब बनाएंगे अपन सन को, तो ये हो गया आपका सन, क्लियर। सन यहाँ है क्योंकि टाइम था इवनिंग का, तो शेडो कहाँ बनेगी, यहाँ पे, ये भी क्लियर हो चुका है। अब रखेंगे अपन ऑब्जेक्ट्स। अब क्या बोल रहा है कि Manish stand in front of a tree, यानी कि मनीष क्या है, एक ट्री, पेड़ के सामने खड़ा है, ठीक है, मनीष एक पेड़ के सामने खड़ा है। अब ये बोला इसने कि if the shadow of the tree, कि इस ट्री की जो शेडो है, यानी कि अपन कहाँ खड़ा करते हैं, यहाँ कोई ट्री खड़ा कर देते हैं, ये लो, ये क्या है, एक ट्री है, इसकी शेडो देखो दिख रही है अपने को कि इसकी शेडो इधर है। अब ये बोला कि if the shadow of tree just falls front to the Manish, यानी कि यहाँ कौन खड़ी, खड़ा था, यहाँ एक, यहाँ खड़ा था मनीष ही मान लो, ठीक है, मनीष को खड़ा कर दिया, ये पो-, ये ट्री था और ये मनीष था, दोनों खड़े थे, शेडो इधर बन रही थी। इसने कहा है कि if the shadow of the tree, tree की शेडो अपने को पता है किधर है, ईस्ट की तरफ है, just front to the Manish, यानी कि मनीष के कहाँ है, फ्रंट पे। तो मैंने पहले, पहले भी कहा है कि, अ, जब जो शेडो है वो फ्रंट पे कब होती है कि जब अपना फेस किधर हो, शेडो की तरफ हो, यानी कि मनीष का फेस किधर है, शेडो की तरफ, और शेडो की डायरेक्शन क्या है, ईस्ट, यानी कि मनीष की डायरेक्शन क्या है, ईस्ट। जैसे मैं खड़ा हूँ ऐसे, क्योंकि लाइट सोर्स मेरे पीछे है, शेडो मेरी इधर बन रही है उस ट्री की, मान लो ट्री खड़ा है मेरे साइड में ही, पास में ही, उस ट्री की सन उधर है तो शेडो कहाँ होगी, सामने, और वो मेरे कहाँ है, फ्रंट पे, तो मेरा फेस की डायरेक्शन क्या होगी, ईस्ट। और यहाँ से भी देख सकते हो कि शेडो ईस्ट डायरेक्शन में है और वो अगर उसके फ्रंट पे है तो फ्रंट पे कब होगी, जब मनीष का फेस किधर हो, ईस्ट की तरफ, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा आपका option A is correct answer. Clear है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, इन द इवनिंग, फिर से इवनिंग की बात कर रहा है। इवनिंग की अगर बात कर रहा है तो देखो ये हो गया north, south, east and west. Clear है। अब बनाएंगे अपन सन, इवनिंग का टाइम है तो सन आ गया यहाँ पे, सन यहाँ है तो शेडो बनेगी यहाँ पे। अब देखो क्या बोल रहा है कि in the evening before sunset Seema stand in the front of electric board, यानी कि, अ, पोल ही समझ लो कि एक पोल के सामने खड़ी है। If the shadow of the board, ठीक है, यानी कि ये जो पोल खड़ा था इसकी शेडो कहाँ बन रही है, just back to the Seema, यानी कि यहाँ कौन खड़ी है, यहाँ सीमा खड़ी है, ठीक है, ठीक है भाई ये पोल था और ये सीमा थी, दोनों साथ में खड़े थे, सन इधर था, शेडो उधर थी। उसने कहा कि if the shadow of board fall back to the Seema, यानी कि सीमा के कहाँ है, बैक पे। तो मैंने आपको ये पहले भी बताया था कि जो शेडो होती है वो बैक पे कब होती है, जब फेस किधर हो, लाइट सोर्स की तरफ, और लाइट सोर्स किधर है, वेस्ट की तरफ, यानी कि सीमा का फेस किधर है, वेस्ट की तरफ, यूँ खड़ी है सीमा, तभी तो वेस्ट में उस क्या है लाइट सोर्स, तो शेडो कहाँ बनेगी उसके बैक पे, क्योंकि शेडो का डायरेक्शन फिक्स है वो ईस्ट में बनेगी, क्योंकि सन है वेस्ट में, तो सीमा का फेस किधर हो गया, लाइट सोर्स की तरफ, वेस्ट की तरफ। और यहाँ अपने को यही बताना है कि then in which direction Seema's face, की सीमा का फेस किधर है, तो क्या हो जाएगा west. Option D is correct answer हो जाएगा। क्लियर है सबको? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये बोल रहा है इन द मॉर्निंग, अब की बार बात कर रहा है वो मॉर्निंग की, ठीक है, मॉर्निंग की अगर कर रहा है तो सबसे पहले वही डायरेक्शन वाला डायग्राम बनाएंगे। ये हो गया आपका नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट और ये हो गया वेस्ट। अब बनाएंगे अपन लाइट सोर्स, मॉर्निंग की बात कर रहा है, देखो मॉर्निंग में सन कहाँ होगा, ईस्ट में, ठीक है। अगर सन इधर है तो शेडो कहाँ बनेगी, वेस्ट की तरफ, ये शेडो बन रही है। अब रखेंगे अपन ऑब्जेक्ट्स। बोल रहा है कि in the morning after sunrise at seven A M Seema and Priya talking with each other standing in front to each other, यानी कि सीमा और जो प्रिया है वो एक दूसरे से बात कर रही है और एक दूसरे की तरफ सामने, मतलब आमने सामने की तरफ होके बात कर रही है। क्लियर है? ठीक है, तो यहाँ अपन इस तरीके से रखेंगे कि मान लो ये है एक तो और एक ये है, ये दोनों इस तरीके से खड़ी है। क्लियर है? अब यहाँ उसने बोला कि if the shadow of the Seema, ठीक है, if the shadow of the Seema falls front to the Priya, देखो फ्रंट पे है तो यानी कि वो इस तरीके से नहीं खड़ी है, ये चीज फिक्स है, शेडो की डायरेक्शन भी फिक्स है। अब इन दोनों को खड़े करते हैं। ये उसने कहा कि if the shadow of Seema falls front to the Priya, यानी कि प्रिया के कहाँ है, सामने हो रही है, तो सामने की तरफ कैसे होगी, जबकि उसने कहा कि दोनों एक दूसरे की मुंह, एक दूसरे की तरफ मुंह करके खड़ी है, यानी कि वो दोनों कहाँ है, ऐसे खड़ी है वो, ठीक है, इस तरीके से खड़ी है वो दोनों। एंड उनकी शेडो अपने को पता है कि शेडो तो ईस्ट में ही आएगी। अब उसने कहा है कि जो शेडो है वो कहाँ है, सीमा की shadow, if the shadow of Seema, यानी कि सीमा की शेडो प्रिया के कहाँ है, फ्रंट पे है। फ्रंट पे कब होगी, क्योंकि अपने को पता है कि शेडो तो इस, ऐसे होगी, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, ये कौन है, सीमा, क्योंकि इसकी शेडो ही किसके है, प्रिया के फ्रंट पे है।
सॉरी सॉरी यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया, एक मिनट रुकना। देखो ये शेडो की डायरेक्शन थी, मान लो ये, ये दोनों खड़ी है, ठीक है। उसने कहा कि if the shadow of Seema, कि सीमा की जो शेडो है वो कहाँ है, प्रिया के फ्रंट पे है, यानी कि ये होगी प्रिया और ये होगी सीमा, क्योंकि सीमा की शेडो, यानी कि सीमा की शेडो देखो कहाँ बनेगी, ऐसे बनेगी, ऐसे ही तो बनेगी ना। अब वो कब बन सकती है ऐसे, जब प्रिया इधर देख रही हो, क्योंकि प्रिया के फ्रंट में बन रही है। प्रिया अगर ऐसे खड़ी होगी, मान लो इसमें खड़ा हूँ, ठीक है, और मेरे सामने ऐसे कोई खड़ा है, इसकी शेडो कहाँ बनेगी, उधर पीछे की तरफ बनेगी, तो मेरे वो तो फ्रंट पे ही आई ना इस तरीके से, क्योंकि उसने कहा है कि सीमा की जो शेडो है वो प्रिया की कहाँ है, फ्रंट पे है, और शेडो की डायरेक्शन क्या है, वेस्ट, यानी कि प्रिया का डायरेक्शन भी क्या है, वेस्ट है। अब ये उसने पूछा कि then in which direction Seema's face, कि सीमा के फेस की किधर है। देखो प्रिया का फेस अगर इधर है, ठीक है, वेस्ट की तरफ, तो सीमा का किधर होगा, ईस्ट की तरफ, क्योंकि उसने कहा कि दोनों एक दूसरे की तरफ मुंह करके खड़ी है, तो यहाँ आपका क्या हो जाएगा, option one is correct answer हो जाएगा। क्लियर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो नेक्स्ट दे रखा है in the morning after sunrise, morning की बात कर रहा है, तो फिर से अपन वही डायग्राम बनाते हैं डायरेक्शन वाला। ये हो गया north south east west, clear है। अब बनाता हूं मैं सन, मॉर्निंग का टाइम है तो सन आ गया यहाँ पे, तो शेडो कहाँ बनेगी, ये यहाँ बनेगी शेडो, क्लियर है। अब रखेंगे अपन ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। क्या कहा कि in the morning after sunrise at seven A M Pooja stands in front of a tree, यानी कि पूजा एक ट्री के सामने खड़ी है, मान लो ये कोई ट्री है, ठीक है, पूजा कहाँ खड़ी है, इसके सामने खड़ी है। If the shadow of the tree fall just back to the Pooja, यानी कि पूजा के कहाँ है, जस्ट बैक साइड में है, ठीक है, कि यहाँ ट्री था उसकी शेडो कहाँ थी, इस वेस्ट डायरेक्शन में, और वो बोल रहा है कि पूजा की कहाँ है वो बैक पे है, यानी कि पूजा कहाँ खड़ी होगी, मान लो पूजा जैसे यहाँ खड़ी है अगर, तो इसके बैक में कब होगी, पूजा का फेस किधर हो, ईस्ट की तरफ, ईस्ट की तरफ मतलब लाइट सोर्स की तरफ अगर फेस होता है तभी शेडो बैक पे बनती है, यानी कि पूजा के फेस की डायरेक्शन क्या होगी, ईस्ट। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन वन। आप फ्रंट और बैक को तो इस तरीके भी समझ सकते हो कि अगर शेडो बन रही है बैक पे, मतलब फेस है लाइट सोर्स की तरफ, क्योंकि लाइट सोर्स अगर इधर है और मैं फेस इधर करूंगा तभी तो मेरी जो शेडो है वो कहाँ बनेगी, मेरे बैक पे बनेगी। और अगर लाइट सोर्स इधर है और मेरा फेस इधर है, मतलब मेरी शेडो कहाँ बन रही है, मेरे फ्रंट पे। क्लियर है। तो फ्रंट और बैक पे तो आप ऐसे समझ सकते हो कि अगर वो बात कर रहा है फ्रंट की, सॉरी बैक की, तो मतलब फेस किधर है, लाइट सोर्स की तरफ है। क्लियर है सबको? तो यहाँ लाइट अगर लाइट सोर्स ईस्ट में ही था, लाइट सोर्स अगर ईस्ट में था और वो पूजा की कहाँ बन रही थी, बैक पे बन रही थी, तो बैक पे कब बनेगी, जब पूजा का फेस किधर हो, लाइट सोर्स की, तो मतलब, मतलब किधर, ईस्ट की तरफ, यानी कि हो जाएगा आपका ऑप्शन ए इज करेक्ट. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, देखा इन द मॉर्निंग, फिर से मॉर्निंग की बात है, तो ये बनाएंगे अपन डायरेक्शन वाला, north south east and west. अब बनाएंगे अपन क्या, सन, तो ये मॉर्निंग का टाइम है तो ये आ गया आपका सन। यहाँ अगर सन है तो ये बन गया आपकी क्या, शेडो, ये शेडो है। तो अब रखते हैं अपन ऑब्जेक्ट्स को। यहाँ बोल रहा है कि in the morning at the sunrise, जब तक यहाँ जब अपने को जो टाइमिंग देगा ना, जो टाइम बताएगा वहीं से अपन इतना तो ड्रॉ कर देंगे। अब आगे क्या बोल रहा है कि Ankit and Kavya talking with each other standing in front of each other, यानी कि अंकित और काव्या है, ठीक है, वो क्या एक दूसरे की तरफ मुंह करके खड़े हुए हैं और एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। ये बोल रहा है कि if the shadow of Ankit falls right to the Kavya, यानी कि मान लो एक ये है और एक ये है, क्लियर है। अब उसने कहा कि if the shadow of Ankit, यानी कि अंकित की शेडो काव्या के कहाँ है, राइट साइड में, ठीक है, यानी कि ये तो कौन हो गया, काव्या के राइट में है ना, तो ये तो हो गया अंकित और ये होगी काव्या। वैसे इनके नाम से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, आप इनको आगे पीछे कर सकते हो, बस आपको इतना देखना है कि शेडो की डायरेक्ट, की डायरेक्शन क्या है, वेस्ट में। अब वो वेस्ट कैसे होगी कि वो उसने कहा है कि वो किसके है, राइट टू काव्या, यानी कि काव्या के राइट में है। तो शेडो की डायरेक्शन मेरे को पता चली कि वेस्ट में है क्योंकि सन ईस्ट में है, तो वो काव्या के राइट में कब आएगा, मेरा राइट हैंड कौन सा है, ये, ये मेरा राइट कब आया, जब मेरा फेस किधर है, नॉर्थ की तरफ, ठीक है, यानी कि जो काव्या है उसका फेस किधर है, नॉर्थ की तरफ। ये बोल रहा है काव्या का अपने को पता चल गया कि काव्या जो है उसका फेस किधर है, नॉर्थ की तरफ। अब क्वेश्चन में देखो क्या पूछ रहा है, which direction in Kavya's face, कि काव्या के फेस की डायरेक्शन क्या है, तो वो क्या है, नॉर्थ, यानी कि हो जाएगा आपका ऑप्शन सी इज करेक्ट। आप इजीली कर सकते हो, आपको सिर्फ ये जो पहले वाला जो डायग्राम है ये अच्छे से बनाना है कि सन को और शेडो, क्योंकि ये फिक्स है, ये वेरिएबल नहीं होती, बाकी चीज़ों को तो अपन आगे पीछे या ऊपर नीचे कैसे भी करके सेट कर सकते हैं, क्योंकि फेस की डायरेक्शन को अपने को डिसाइड करना है जैसा वो देगा, क्योंकि कंडीशन ये चेक करनी है सिर्फ कि, कि राइट टू द काव्या, कि काव्या के राइट में आ जानी चाहिए शेडो, जबकि शेडो का अपना का पता है कि वो हमेशा वेस्ट में ही रहेगी, तो वो वेस्ट में कब रहेगी, जब काव्या फेस कर लेगी नॉर्थ की तरफ, तभी उसके राइट में आएगी, ठीक है।
क्योंकि शेडो की डायरेक्शन फिक्स है। घुमाना है तो किसको घुमाना अपने को, काव्या को ही घुमाना पड़ेगा, क्योंकि ये ही वेरिएबल है, चेंज इसी को होना है, फेस की डायरेक्शन इसी को चेंज करनी है उसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि शेडो की डायरेक्शन तो फिक्स हो चुकी है। ठीक है, तो यहाँ काव्या का फेस क्या आया, north, option C is correct. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट दे रखा है इन द मॉर्निंग, देखो मॉर्निंग का टाइम है अगर, तो देखो ये हो गया north, south, east and west. अब मॉर्निंग का टाइम है तो पहले मैं बना देता हूँ सन, ये हो गया आपका क्या, सन। अगर सन यहाँ है तो आपकी शेडो कहाँ बन रही है, यहाँ शेडो बन रही है। अब रखता हूँ मैं आपके ऑब्जेक्ट्स। क्या बोला, in the morning at the sunrise Suresh was standing facing pole, एक पोल के सामने खड़ा है। ठीक है, उसने कहा कि a shadow of the pole falls exactly to the right, यानी कि पोल की जो शेडो है किधर है, वेस्ट की तरफ। अब वो क्या है, जो, अ, सुरेश था उसके कहाँ है, राइट में है, तो सुरेश के राइट में, यानी कि सुरेश का, अ, राइट साइड वेस्ट कब होगा भाई, सुरेश मेरे जैसे खड़ा होगा तभी तो उसका जो राइट हैंड है किधर आएगा, वेस्ट में, यानी कि सुरेश का फेस किधर हो गया, नॉर्थ। और अपने को बताना क्या है, in which direction was facing now, यानी कि किधर है उसका, नॉर्थ की तरफ। The shadow of the pole one morning after sunrise, Suresh was standing facing to the pole, the shadow of the pole falls exactly to his right, to which direction was facing. किधर है उसका फेस, नॉर्थ। यहाँ अपने पास आंसर आया है क्या, नॉर्थ, बट यहाँ ऑप्शन अपने पास क्या नहीं है, नॉर्थ नहीं है। वैसे तो यहाँ इस जगह आना था कि नन, तभी अपन कर सकते थे। वैसे अगर इसका ऑप्शन अपन चाहें तो क्या होगा, इसका आंसर होगा नॉर्थ होगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो दे रखा कि in the morning after sunrise Ramesh, यानी कि मॉर्निंग का टाइम फिर से बताया तो क्या करें, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ये डायरेक्शन वाला मैं डायग्राम ड्रॉ करता हूं। ठीक है, ये हो गया north, south, east and west. ठीक है, अब वो उसने कहा कि सन कहाँ है, मॉर्निंग का टाइम है तो सन आ गया यहाँ पे। सन अगर यहाँ है तो शेडो कहाँ बनेगी मेरी, ये शेडो बन गई। ठीक है, अब मैं रखता हूँ ऑब्जेक्ट्स को। क्या कहा कि Ramesh and Anil, Ramesh and Anil talking with each other standing in front of each other, यानी कि एक दूसरे के सामने खड़े हुए होके क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। If the shadow of the Ramesh falls right to the Anil, कि रमेश की जो शेडो है वो राइट में किसके है, अनिल की। ये जरूर ध्यान रखना है कि वो बात किसकी कर रहा है, कि शेडो किसके राइट की बता रहा है कि राइट टू द अनिल की, अनिल के कहाँ है, राइट साइड में है।
ठीक है, यानी कि इस तरीके से खड़े हैं, ये है अनिल और ये कौन है, रमेश। ठीक है, अब इसमें क्वेश्चन ने क्या कहा था कि राइट के, अनिल के कहाँ है, राइट में, और रमेश की तो शेडो है तो रमेश, अब ये एक दूसरे की तरफ खड़े हुए हैं, तो अनिल के राइट में कब होगा वेस्ट, यानी कि अनिल कैसे खड़ा है नॉर्थ की तरफ फेस करके, जब अनिल नॉर्थ की तरफ फेस करेगा तभी तो उसके राइट में क्या आएगी, उसकी शेडो आएगी, यानी कि अनिल के फेस की डायरेक्शन अपने को पता चल चुकी है कि क्या है, नॉर्थ है। ठीक, अब देखो आगे में क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, then in which direction the Anil face, Anil की फेस निकाल चुके अपन, क्या है, नॉर्थ है, तो यहाँ क्या हो गया आपका ऑप्शन सी। और उसकी नॉर्थ में क्यों होगी, क्योंकि नॉर्थ में तभी हो सकती है क्योंकि अपने को उसके राइट हैंड पे लेके आनी है शेडो को, और शेडो अपने को पता है पहले से ही कि वेस्ट में है, तो वो कब होगी, जब अनिल नॉर्थ की तरफ फेस करेगा। क्लियर है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो देखो ये था अपना डायरेक्शन का थर्ड चैप्टर जो कि शेडो बेस्ड क्वेश्चन थे इसके अंदर, और इसके आपने आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी अगर आपको कुछ डाउट रहता है तो आप कमेंट्स कर सकते हो, या आप हमें जो टेलीग्राम पे उस पर भी आप बता सकते हो, मैं आपको फिर से करवाऊंगा, या फिर जैसे किसी क्वेश्चन में दिक्कत हो तो वो भी फिर से करवाऊंगा, या फिर आप जैसे प्रैक्टिस करते हो और आपको अगर किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे को क्वेश्चन की फोटो खींच के भेज सकते हो हमारे जो व्हाट्सअप नंबर है उस पर, या फिर टेलीग्राम चैनल पर आप मेरे को क्वेश्चन भेज सकते हो, मैं यहाँ आपको क्लास के अंदर ही उसका सोल्यूशन करवा दूंगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, इस क्लास को अच्छे से देखना है, समझना है। अगर एक बार में अगर समझ में नहीं आती, क्योंकि शेडो बेस्ड क्वेश्चन आपने पहले कभी सुन मतलब किए नहीं होगे तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो आपको क्या करना है, एक बार दोबारा देख लेना है। ठीक है, यहाँ मेन चीज़ दो ही चीज़ बताई है मैंने, एक लाइट सोर्स जैसे टाइमिंग बोलेगा उसके अकॉर्डिंग लाइट सोर्स फिक्स कर देनी है, दूसरी ये याद रखनी है कि जो शेडो होती है वो लाइट सोर्स के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में होती है, बस इतने में ही काम हो जाएगा। उसके बाद तो आपको डायरेक्शन के अकॉर्डिंग सेट करके देखना है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। Okay, thank you.
For free study material join our Telegram channel. For more updates and continuous learning, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the video. Sainik School and military schools offline and online courses are available at minimal cost.